इन वर्गों के लोगों को कानूनी अधिकारों का पूरा पूरा लाग दिया है उनके विकास वे उत्थान के लिए अन्य को ठोस कदम उठाए गए कानून विवस्ता को सक करके उन्हें स्वाभी मान की जिंदगी बसर करने का भी मोका दिया गया है खास कर यूपी में SCST वे OBC वर्गों का सरकारी नोकरियों में विशेश अभ्यान चला के अधूरा पड़ा आरक्षन का कोटा पूरा किया लिया इनको वे अन्य सभी समाज के गरीव एवं बेरोजगार लोगों को भी दूसरी पार्टियों की सरकारों की तरह उन्हें बेरोजगारी भत्ताना देकर सीधे तोर पर रोटी रोजी के साधन भी उपलब कराएं यहां मैं आपको यह बताना चाहती हूँ एक फैशन सा बन गया है नो जवानों की बोर्ट को लेने का जब भी अलक्षन होता है या पार्लेमेंट का हो या असंबली का हो खासकर कांग्रेस पार्टी का हमेशा हर चुनाम में यह कहती हैं कि जब हमारी सरकार बन जाती है कांग्रेस बोलती है जब कांग्रेस पावर में आ जाएगी तो जो नो जवान गरीब बेरोजगार लोग हैं तो उनको रोटी रोजी के साधन तो उपलद नहीं करा पाएगी लेकिन उनको बेरोजगारी भत्ता 2-3 हजार रुपे जरूर दे देगी मैं समझती हूँ ये ठीक नहीं है हमारी पार्टी इस में भरोसा नहीं रखती है इस सोच में इस निती में भरोसा नहीं रखती है और हमने केवल कहानी करके दिखाया और उत्तर परदेश में मैंने अपनी चारोखुमतों में वहां पे जो नोज़वान गरीब लोग थे, बेरोजगार लोग थे उनको बेरोजगारी भतिता नहीं, बेरोजगारी भतिता क्या चार पांसाजार रुपे दे दो, उससे क्या आपस घर का खर्चा चल पाएगा? मैं समस्ति नहीं चल पाएगा तो हमारी सरकार ने वहां दूसरी पार्टियों की तरह बेरोजगारी भत्ता ना देकर गरीब और बेरोजगार लोगों को नोजवानों को हमने बड़े पैमाने पर वहां रोटी रोजी के साधन उपलग करा हैं और इतना ही नहीं जो वहां पर भू लेटेस कबरों के लिए देखते रहें म्यूज जेड न्यूस और ताजा अपडेट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले करें हुआ हैं पर भूले करें लिए बाज ही जो वहां यू जो वहां रूज है लिए देखते रहें दो ना जो पामर ड़ शासर आउ हां 5 आप अजेदाने झाल झाल